हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइस के स्मार्ट बैटरी सेवर मोड के बारे में। बेसिकली बैटरी पे वर्क करेगा ये फीचर और इसमें आप लोग को बैटरी सेविंग का जो सिस्टम रहेगा थोड़ा बहुत यहाँ पे एडवांस आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो इस फीचर का लाभ उठाने के लिए सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करें। सेटिंग ओपन करने के बाद आप लोग को सिंपली चले जाना है बैटरी वाली सेटिंग पे। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे गाइस, मैं आप लोग को बता दूँ यह फीचर आप लोग को जो है कॉमन सी बात है कलर ओ एस सिक्स और सेवन में आमतौर पे देखने को मिल जाता है। बट अगर आप लोग कलर ओ एस थ्री का डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप लोग को यह फीचर देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। जैसे आप लोग इस फीचर पे आएंगे, यहाँ पे आप लोग को एक एडवांस फीचर क्या मिलता है जो कि नया फीचर है, जो कि स्मार्ट पावर सेवर। माफ़ करना, मैंने सबसे पहले कुछ गलत नाम ले लिया था, बट यहाँ पे इसका नाम है स्मार्ट पावर सेवर। सिंपली इसको आप लोग ऑन करके रखें। जब तक आप लोग इसको ऑन करेंगे काफ़ी अच्छा यहाँ पे आप लोग के फ़ोन में एडवांस फीचर रहेगा। हो सकता है थोड़ा बहुत आप लोग को ब्राइटनेस में फ़र्क देखने को मिले, बट बैटरी का जो सेविंग का सिस्टम जो रहेगा काफ़ी अच्छा यहाँ पे वर्क करेगा। तो इस फीचर का आप लोग मैं रिकमेंड करूँगा आप लोग ऑन ही रखें। अगर आप लोग इसको ऑफ कर तो आप लोग इसको कस्टम तरीके से भी पावर सेवर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग की एप्लीकेशंस आ जाती है। तो बेसिकली ये जो फीचर है एप्लीकेशन पे वर्क करता है। बहुत सारा बैटरी हमारा जो एप्लीकेशन खा जाता है तो ये इस पर वर्क करता है। जैसे यहाँ पे आप लोग कोई भी एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग इसका जो है बैकग्राउंड का सिस्टम चेक कर सकते हैं, run in background, don't run in background, आप लोग इसको ऑन कर सकते हैं। बट अगर आप लोग स्मार्ट बैकग्राउंड रनिंग पे करते तो ये जो है ऑटोमेटिकली वर्क करेगा। मतलब कि आप लोग को डिफ़ॉल्ट में मैनुअली आप लोग को जो है कोई भी एप्लीकेशन पे सेटअप नहीं करना पड़ेगा। सिंपली आप लोग जो है यहाँ पे स्मार्ट पावर सेवर को ऑन कर दीजिए, ये ऑटोमेटिकली जो है एप्लीकेशन में सेटअप हो जाएगा। आप लोग को मैनुअली करना है तो आप लोग इसको ऑफ करें और सिंपली आप लोग कस्टम पावर सेवर पे क्लिक कर दीजिएगा। बट स्मार्ट पावर सेवर पे आप लोग ऑन कर दीजिएगा और इसी पे आप लोग को मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग इसी पे फ़ोन को चलाएगा। काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है और मुझे काफ़ी ठीक लगता है फीचर, इसलिए मैंने आप लोग को रिकमेंड किया। एंड अभी भी आप लोग को भी डाउट होगा आप लोग मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.